आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 1 history honours का, History Honours का चैप्टर 4। चैप्टर 4 का objective question देख रहे थे और भाग 2 तक देख लिया था और आज ये objective question का क्लास पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। Objective question का जो क्लास है वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं और इसके बाद हम लोग इसका सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। तो 21 नंबर क्या है, इससे पहले 20 नंबर तक objective question देख लेते हैं। 21 नंबर क्या है, सुतका गेंडोर किस नदी के किनारे है? भोगवा नदी, दास्क नदी, सिंधु नदी या हिंडन नदी। देखिए जो सुतका गेंडोर है वो दास्क नदी के किनारे है, ध्यान रखिएगा, सुतका गेंडोर दास्क नदी के किनारे है। आपको पता है कि देखिए ये को-, नदी कौन कौन सा पूछा जाता है। एक हड़प्पा याद रख लीजिएगा, हड़प्पा किस नदी के किनारे है, तो ये रावी नदी का। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे है, तो ये सिंधु नदी के किनारे है। और इसके चार गो और क्षेत्र है, जो चार गो सीमा है, उत्तरी सीमा, पूर्वी, अ, ये उत्तरी सीमा, पूर्वी सीमा, पश्चिमी सीमा और दक्षिणी सीमा। ये चारों सीमा भी याद रख लीजिएगा कौन कौन से नदी के किनारे, जैसे सुतका गेंडोर, मांडा, आ, ये आलमगीरपुर, आ, और उसके बाद दैमाबाद, ये सब याद कर लीजिएगा। और चैप्टर पढ़ाते समय सब अच्छा से बताते हैं, बस यही नदी पूछा जाता है और दूसरा कोई नहीं पूछा जाता है। और एक लोथल याद रखिएगा, लोथल जो कि बंदरगाह है तो भोगवा नदी के किनारे, ये भी याद रखिएगा। मतलब पांच छह कुल इसका स्थल याद रखने पड़ते हैं, कौन कौन सा नदी के किनारे। इस-, ये को तो ये है कि इसके चारों तरफ कौन कौन से अंतिम सीमा, उत्तरी सीमा, दक्षिणी सीमा, ये कौन कौन नदी के किनारे है, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो और भोगवा, आ, ये भोगवा नदी के किनारे लोथल है, ये याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता में कहाँ पर स्टेडियम का साक्ष्य मिला हुआ है? स्टेडियम समझते हैं, खेल वाला बड़ा मैदान का साक्ष्य कहाँ पर मिला हुआ है। उस समय खेल का बड़ा मैदान भी वहां पर मिला हुआ है, तो ये कहाँ पर मिला हुआ है? रंगपुर, चन्हुदड़ो, धौलावीरा, आलमगीरपुर। तो देखिए ये जो हड़प्पा सभ्यता में धौलावीरा जो स्थान है वहां पर स्टेडियम का साक्ष्य मिला हुआ है, ध्यान रखिएगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्टेडियम का साक्ष्य कहाँ से मिला, मतलब कहाँ पर स्टेडियम मिला हुआ है। हड़प्पा सभ्यता के उत्खनन के दौरान कहाँ पर स्टेडियम मिला हुआ है, तो धौलावीरा में मिला हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्न में कौन सिंधु नदी की सहायक नदी नहीं है? सिंधु की सहायक नदी नहीं है, रावी नदी, सतलज नदी, चिनाब नदी या डी गंगा नदी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, गंगा नदी। बाकी ये सब जो है सिंधु की सहायक नदी है, लेकिन गंगा नदी सिंधु की सहायक नदी नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन क्या है, अग्निकुंड का साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? जो अग्निकुंड का साक्ष्य है वो कहाँ से प्राप्त हुआ है? लोथल, कालीबंगा, बनावली, या डी इनमें से कोई नहीं। तो ये कालीबंगा से अग्निकुंड का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। और एक बात ध्यान रखिएगा, चावल का साक्ष्य जो है वो लोथल से मिला हुआ है। चावल का साक्ष्य, चावल का साक्ष्य लोथल से ही। लोथल ही ऐसा जगह था जहाँ पर चावल का साक्ष्य। और फारस, ईरान का जो मोहर मिला हुआ है, ईरान यानी कि फारस का जो मोहर मिला हुआ है ये भी लोथल से मिला, क्योंकि बंदरगाह था ना, तो यहाँ से सब सामान एक, एक जगह से दूसरे जगह आता जाता था, इसीलिए फारस का मोहर भी यहीं लोथल में मिला हुआ है। और अग्निकुंड का साक्ष्य कहाँ पर मिला हुआ है? ये कालीबंगा में मिला हुआ है। चलिए कुछ क्वेश्चन पूछते हैं, उसका आंसर आप कमेंट में लिख कर जरूर बताइएगा। जैसे पहले आप लोग आंसर बता रहे थे, इस, इसमें भी आंसर आपको कमेंट में लिख कर बताना है। चलिए क्वेश्चन पूछ रहे हैं, इसमें से आपको बताना है। आप लोगों को सबसे पहला क्वेश्चन बताना है कि स्नानागार, स्नानागार का साक्ष्य कहाँ से मिला हुआ है? बृहत स्नानागार, स्नानागार का साक्ष्य कहाँ से मिला हुआ है? मोहनजोदड़ो में बृहत जो स्नानागार का साक्ष्य मिला हुआ है वो कहाँ, ये मोहनजोदड़ो तो हम बता ही दिए। और मोहनजोदड़ो जो शहर है वो शहर में कहाँ पर मिला हुआ है? चलिए मोहनजोदड़ो तो हम आंसर बता दिए, अब ये बताना है कि आपको मोहनजोदड़ो में ये कहाँ पर मिला हुआ है। शहर के बीचों बीच है, शहर के किनारे है, या कहाँ पर ये मिला हुआ है मोहनजोदड़ो में बृहद स्नानागार? मोहनजोदड़ो शहर में मिला हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि जो हड़प्पा है, हड़प्पा जो स्थल है, यहाँ से बताना है तीन गो ऐसे चीज बताना है जो यहाँ से मिला हुआ है उत्खनन के दौरान। तीन ऐसे साक्ष्य बताना है जो कि यहाँ से मिला हुआ है उत्खनन के दौरान, तीन ऐसे साक्ष्य मिला हुआ है। तीसरा क्वेश्चन है हड़प्पा सभ्यता की जो लिपि है, लिपि, हड़प्पा सभ्यता में जो लिपि है उस लिपि में मूल अक्षर कितने हैं? मूल अक्षर कितने हैं? जो लिपि मिली हुई है उस लिपि में मूल अक्षर कितने हैं? और चौथा, सिंधु घाटी सभ्यता के जो लोग थे वो कैसे, मतलब वो उनका पहनावा कैसा था, कपड़ा कैसा था, सूती था, ऊनी था, ये बताना है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये चारों क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट में लिखकर जरूर बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? एक उन्नत जल प्रबंधन का साक्ष्य कहाँ से मिला हुआ है? एक उन्नत जो जल प्रबंधन का साक्ष्य है, एक उन्नत बहुत अच्छा जो जल प्रबंधन का साक्ष्य मिला हुआ है, लेकिन मुख्य रूप से कहाँ पर मिला हुआ है ये आपको बताना है कि मुख्य रूप से ये जल प्रबंधन का साक्ष्य जो है वो कहाँ से मिला हुआ है। पहला है आलमगीरपुर, धौलावीरा, कालीबंगा, लोथल। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो धौलावीरा से। बहुत ही उन्नत जल पर प्रबंधन का साक्ष्य, बहुत अच्छी नालियां मिली हुई, नालियां सारे जगह अच्छी थी लेकिन यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन नालियां थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि हड़प्पा संस्कृति में मुहरों पर कौन सा पशु अंकित है? ऑप्शन ए है गाय, बी है हाथी, सी है गेंडा और डी बाघ। तो देखिए एक सींग वाला, एक सींग वाला, एक सींग वाला जानवर का आ, चित्र मिला हुआ है और इसको माना जाता है कि वो गेंडा है। क्या माना जाता है? गेंडा है। और एक सींग वाला अगर जानवर आ जाए तो आपको एक सींग वाला जानवर भी टिक कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है?
निम्न में कौन एक बंदरगाह नहीं था? कौन बंदरगाह नहीं था? तीन गो बंदरगाह है, लोथल, सुरकोटदा, आलमगीरपुर, रंगपुर। तो आलमगीरपुर बंदरगाह नहीं था, बाकी तीन गो बंदरगाह था और तीनों में बड़ा बंदरगाह लोथल था। और लोथल कहाँ पर है? लोथल गुजरात में है। लोथल कहाँ पर है? गुजरात में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला, रंगपुर वर्तमान में कहाँ स्थित है? रंगपुर जो है वर्तमान में कहाँ स्थित है? राजस्थान, गुजरात, पाकिस्तान, डीन में से कोई नहीं। ये गुजरात, अहमदाबाद में, अहमदाबाद गुजरात में स्थित है रंगपुर वर्तमान में है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? किसने कहा था कि हड़प्पा सभ्यता का पतन बाढ़ के कारण हुआ है? सभी इतिहासकार अलग-अलग मत दे रहे थे, तो कौन से इतिहासकार ने कहा था कि आ, हड़प्पा सभ्यता का पतन बाढ़ के कारण हुआ? Gordon Childe, Amalananda Ghosh, Wheeler, John Marshall. तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो जॉन मार्शल हो जाएगा। जॉन मार्शल ने कहा था कि ये इसका पतन जो है वो बाढ़ के कारण हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? हड़प्पा सभ्यता की लिपि कैसी थी? वर्णात्मक लिपि है, कलात्मक लिपि, भावचित्रात्मक या डी इनमें से कोई नहीं। तो ये भावचित्रात्मक लिपि थी। हड़प्पा सभ्यता की लिपि कैसी थी? भावचित्रात्मक। और इस लिपि पर अलग-अलग तरह के चित्र बनाए जाते थे, जैसे मछली का चित्र बनाया जाता था, यू आकार का चित्र बने हुए। अभी इसको समझा नहीं गया है ये आखिर क्या अंकित है, क्योंकि बहुत छोटे छोटे गुटके पर, मान लीजिए इतना छोटा गुटका पर पांच गो छह गो अक्षर लिख दिया जाए, कौन सा पहचान में आएगा? सत्रह अक्षर वाला एक सबसे बड़ा गुटका मिला, उससे बड़ा कुछ नहीं, उससे बड़ा मतलब आ, आ, लिखावट नहीं मिला हुआ है। और ये गुटका पर, तांबे के गुटका पर, मोहरों पर ये सब चित्र अंकित रहते थे, इसीलिए इस लिपि को भाव चित्रात्मक लिपि कहते हैं, क्योंकि चित्रों द्वारा समझा जाता था। और ये माना जाता है कि ये लिपि दायां से बायां लिखा जाता था, मतलब दाहिना साइड से, इधर से दाहिना साइड से बायां की तरफ। हम लोग हिंदी नॉर्मली कैसे लिखते हैं? बायां से दायां लिखते हैं, लेकिन इन लोगों का कैसा था, दायां से बायां इन लोग लिखते थे, माना जाता है। अब कोई पढ़ा नहीं है, बस अंदाज लगाया जाता है बस। तो हमें लगता है समझ में आ गया होगा। objective question पूरा अच्छा तरह से कंप्लीट होगा। उसके बाद सब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, हमें तो समझ में आ गया होगा।